हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे अपनी लाइफ में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं फ्रेंच फ्राई। आइए देखते हैं इसे किस तरह से बनाने हैं। तो हमने बड़े बड़े आलू ले लेने हैं। आलू इतने ही बड़े साइज़ के होने चाहिए। छोटे साइज़ के फ्रेंच फ्राइज़ अच्छे नहीं बनते हैं और ना ही वो इतने अच्छे बनेंगे भी क्योंकि उसके साइज़ छोटे होते हैं। इसलिए हमने बड़ा साइज़ लेना है आलू का। हमने इस तरह से एक एक इंच तक के कट कर लेने हैं, चाहे आप ऐसे कट करें या चाहे ऐसे करें, आपको जो सूटेबल लगता है आप उस तरह से कट करेंगे। मेरे को ऐसे सही लगता है इसलिए मैंने अपने अंदाज से इसे काट लिया है। और उसके बाद इसको अच्छे से इस तरह से काट लेंगे, तीन से चार पीस लंबे लंबे। देन उसके बाद हमने इस तरह से फिर लंबाई में इसे काटने हैं। याद रहे ये थोड़े मोटे और लंबे कटने चाहिए और ये इस तरह से ही कटते हैं फ्रेंच फ्राइज़ के लिए। और इसकी मोटाई थोड़ी एक इंच तक की होनी चाहिए। आप अपने अंदाजे से काट लेना दोस्तों। उसके बाद सारे काटने के बाद आगे की प्रोसेस देखते हैं क्या करना है। ये देखिए मैंने इस तरह से सारे अच्छे से आलूओं को काट लिया है लॉन्ग लॉन्ग में। और उसके बाद हम इसको ठंडे पानी में, जो नॉर्मल पानी होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पानी ठंडा रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। इससे क्या होता है कि जो ठंडे पानी में आप ये सारे आलू डालेंगे तो इससे कड़कपन आ जाती है। वो हमें इस स्टेज को लाने के लिए करते हैं और इसके सारे स्टार्च उसके अंदर चले जाएं, इसलिए हम पानी में डालते हैं ठंडे पानी में। तो जो आपको पीस मोटे लग रहे हैं उसको भी आप कट करके इस तरह से रख लीजिएगा। आप दिख, मैं आपको दिखा दूँ किस तरह से स्टेज दिख रहे हैं। ये देखिए इतने मोटे होने चाहिए। देन हमने ये पानी लेना है बाउल में, ठंडा पानी, उसके बाद इसमें डाल देंगे सारे आलूओं को ताकि इसके स्टार्च सारे चले जाए और ये थोड़ा कड़क हो जाए। तो इसे डाल के हम पाँच से दस मिनट अलग साइड में रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं, ये देखो इतने मोटे मोटे मैंने कटे हैं। आपको भी इतना ही मोटाई में काटने हैं अच्छे से, तभी फ्रेंच फ्राइज़ अच्छे बनेंगे, अदरवाइज़ फ्रेंच फ्राई अच्छे नहीं बनेंगे। अब अगले स्टेज में हमें करना क्या है, पानी। इस पानी को हमने गर्म करना है। गर्म करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा एक या आधा चम्मच के बराबर। और इसमें घुलने तक पकाएंगे। और ये हल्का सा हमारा हो गया है पानी गर्म। अब इस स्टेज में जो बाउल में पानी में हमने रखा था उससे निकाल के इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे इस पैन वाले पानी में।
और इसको हम पकने देंगे कितना? पाँच से दस मिनट तक पकाएँगे। हमने ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये पूरे गलाने नहीं है आलू को। अगर गल गए तो फ्रेंच फ्राइज़ अच्छे बिल्कुल नहीं बनेंगे। इसलिए हमें इसको हल्का ब्लांच करना है ताकि आधे पक्के आधे कच्चे रहे। पाँच मिनट इज़ इनफ. पाँच मिनट में हमारे फ्रेंच फ्राइज़ पक जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये पानी में झाग सा बनने लगा है, इसका मतलब इस स्टेज में हमने बिल्कुल बंद कर लेना और तुरंत के तुरंत हमने सारे आलूओं को निकाल लेना है। मैं आपको दिखा दूँ ये कैसे होंगे। ये थोड़े से मुड़ने लगेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं ये हल्के से मुड़ने लगे हैं। इसका मतलब हमारा आलू तैयार हो गया। हम इसे इस स्टेज में हमने निकाल लेना है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। उसके बाद इसको तोड़ के दिखा दूँ मैं, ये देखो। अब इस स्टेज पे हमने उसी बाउल में ये पान सारे निकाल लेने हैं आलूओं को, फ्रेंच फ्राइज़ को आराम से। और इसके अंदर हम ठंडा पानी अगेन इसमें डाल के पाँच से दस मिनट रख देंगे साइड में। और एक बार इसको अच्छे से वॉश भी कर लेंगे। उसके बाद ही हमने ये देखो मैंने वॉश कर लिया ताकि ये इनका पकना बंद हो जाए। अगर हम वॉश नहीं करेंगे ठंडे पानी से तो फिर ये फिर से और ज़्यादा पक जाएँगे। इसलिए हमने तुरंत के तुरंत ठंडे पानी से, गर्म पानी से निकाल के ठंडा इसको पानी में धुल लेना एक से दो बार। उसके बाद इसको ठंडे पानी में रख देना पाँच से दस मिनट। उसके बाद हम आगे का स्टेज देखते हैं क्या करना है। उसके बाद हमने थाली लेनी है। थाली में वो आलू जो है हमने रखे थे वो बाउल से ट्रांसफ़र करके इन थाली में डाल लेना है। ये देखिए मैंने डाल लिया है। देन इसमें सारे ट्रांसफ़र करके अच्छे से हम इसमें डालेंगे अरारोट या फिर कॉर्न स्टार्च, जो भी आपके घर में अवेलेबल हो वो डालेंगे। हल्का सा इसमें ऊपर ऊपर मिला लेंगे, ज़्यादा नहीं मिलाना है इतना कि आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए। इससे क्या होता है, इसमें जब हम फ्राई करेंगे फ्रेंच फ्राइज़ को तो ये क्रंची बनाएगा। और इसमें हल्का सा आप नमक और काली मिर्च का पाउडर भी मिला सकते हैं, जिससे ये टेस्ट और बढ़ के आएँगे। जैसे कि हम इंडियन हैं, हमें तीखा खाना पसंद है, इसलिए हम काली मिर्च मिला सकते हैं। आप चाहे ना भी मिलाएँ तब भी चलेगा, आपको पसंद है तो आप मिला सकते हैं। तीखापन लाने के लिए इसलिए काली मिर्च और नमक हम मिला लेंगे इसमें। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे मिक्स कर लिया और इसमें काली मिर्च हल्की हल्की डाल दी है। और काली मिर्च के बाद हम थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। जैसा कि आप जानते हो कि हम पानी उबालते समय भी थोड़ा नमक डाला था, तो इसमें हल्का सा नमक का पन आ गया होगा आलूओं में, इसलिए हम नमक कम ही डालेंगे। तो हम थोड़ा सा नमक भी डाल लेंगे। तो ये देखिए।
ये देखिए मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और इसको मिक्स करेंगे अच्छे। ये देखिए मैंने ज़रा सा नमक भी डाल दिया इसमें और इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। हमने इसको अच्छे से मिक्स करना ताकि काली मिर्च और नमक और हमारा कॉर्न स्टार्च अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और मिक्स होने के बाद इसको हम साइड में रख लेंगे और इसको फ्राई करेंगे। चलिए इसे ट्रांसफ़र करते हैं गरम तेल में और फ्राई करेंगे। हमारा ऑयल पहले से प्री हीट था तो आप देख सकते हैं इसमें सारे एक एक फ्रेंच फ्राइज़ डालेंगे और इसको लगातार नहीं डालना है, एक एक करके डालना है ताकि ये चिपके ना एक दूसरे से और अच्छे से ये फ्राई हो सके। और इसको मीडियम या हाई फ्लेम में ही पकाना है और चलाते रहना है टाइम टू टाइम और इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं अकेला। तो इसको सारे फ्रेंच फ्राइज़ को डालने के बाद इसको हम अच्छे से सौते कर लेंगे। तो ये देखिए मेरे फ्रेंच फ्राइज़ काफ़ी हद तक इसको मैं हाई फ्लेम में इसको पका रही हूँ। तो आप देख सकते हैं ये एक इसको एक बार नहीं, दो बार गर्म किया करेंगे तभी इसकी क्रिस्पीनेस आएगी फ्रेंच फ्राइज़ की। तो एक बार हमने गर्म करके इसको अच्छे से निकाल लेना है। पाँच से दस मिनट तक इसको ऑयल में इसी तरह से सौते करते हुए इसको हम पकाएँगे। उसके बाद हम इसे अलग से प्लेट में निकाल लेंगे। देन हम दूसरा स्टेज तैयार करेंगे इसी तरह से। तो हम इसे प्लेट में जो निकाले हैं उसे पाँच दस मिनट रख देंगे ठंडा होने के लिए। उसके बाद हम अगेन उसको यूज़ करेंगे, गर्म करेंगे, तब उसकी क्रिस्पीनेस ज़्यादा बनेगी। ये मेरा सेकंड स्टेज है। तो इस स्टेज में हमने इसको दोबारा से गर्म कर लेना है। तेल में डाल के इसी तरह सौते करने हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं काफ़ी हद तक पकने लगे हैं मेरा सेकंड बैच और इसी तरह से हमने इसको सौते करने हैं। आप देखते रहिए, बने रहिए वीडियो में। पाँच दस मिनट तक इसको इसी तरह से चलाते रहिए और इसको चलाते रहना चाहिए बीचों बीच ताकि ये अच्छे से पक जाए। और उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे अलग से प्लेट में। और जो हमने पहला बैच हमने तैयार किया था, ये हमारा फ़र्स्ट बैच है। देन हम अगेन इसको फ्राई करेंगे गरम तेल में, आप देख सकते हैं। और इसको तब तक फ्राई कर फ्राई करना है जब तक ये ब्राउनिश ना हो जाए। और हम इसको फ्राई करते रहेंगे। आगे आप देखेंगे कितना ब्राउन चाहिए। इससे अब पता चलेगा कि हमारे फ्रेंच फ्राइज़ तैयार हो चुके हैं बनके और उसकी क्रिस्पीनेस भी आएगी। तो आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक ब्राउनिश हो चुके हैं। अब इस स्टेज में हमें चाहिए इसको निकाल लेना और ये काफ़ी हद तक क्रिस्पी हो गए हैं। आपको दिख रहा होगा, मेरे को महसूस भी हो रहा है क्योंकि मैं बना रही हूँ इस वक्त। तो इस स्टेज में हम निकाल लेंगे इसको।
ये देखिए, हमारे फ्रेंच फ्राइज़ बन के तैयार हैं। अब इसे हम प्लेट और किसी थाली में सर्व करेंगे और हम इसे अलग से थाली में निकाल लेंगे। देन आपको दिखाऊँगी किसे सर्व करना है। तो आप देख सकते हैं कि मेरा सेकंड बैच भी इसी तरह से मैंने दोबारा से इसको डाल के अच्छे से फ्राई करने हैं। ये भी ब्राउनिश होने तक इसको हम अच्छे से तलेंगे और इसको निकाल लेंगे थाली में। उसके बाद हम प्लेट में इसको अच्छे से सर्व करेंगे और इसे हम केचप या मेयोनीज़ के साथ भी खा सकते हैं या शेज़वान चटनी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप भी घर में बनाइए इस तरह से और खाइए स्नैक्स के तौर पे। और आइए मैं इसे आपको तोड़ के दिखाऊं। ये देखिए कितने पक गए हैं, कितने क्रिस्पी हो गए हैं। आइए इसे हम सजा लेते हैं प्लेट में। ये मैंने केचप और मेयोनीज़ लिए हैं जो आज आजकल मार्केट में अवेलेबल होते हैं। आप भी यूज़ कर सकते हैं उसे लाकर, या फिर शेज़वान चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये मैंने अच्छे से इसमें सर्व कर दिया है। और दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में मेरे चैनल में। तब तक के लिए बाय बाय और अपना ध्यान रखिए, खाते पीते मस्त रहिए। फिर मिलूँगी मैं अपने चैनल में किसी नई वीडियो के साथ, आपको नई नई रेसिपी सिखाती रहूँगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर से ज़रूर दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय और सब खुश और मस्त रहिए।